जय माता दी मित्रों, आज हम जानेंगे तुलसी जी के ऐसे अचूक उपायों के बारे में जिससे आपके जीवन में आ रही नाना प्रकार की पैसों की समस्या और घर के वास्तु दोष को भी दूर किया जा सकता है। आज हम आपको इसी वीडियो में कुछ ऐसे अचूक उपाय बताएंगे जिसे करने से आपके जीवन में जो समस्याएं हैं, धन संबंधित परेशानी है, आप दूर कर सकते हैं। इसीलिए वीडियो को पूरी जरूर देखिएगा। सबसे पहले जान लेते हैं कि हिंदू धर्म में तुलसी को पूजनीय माना जाता है और तुलसी भगवान विष्णु जी की भी प्रिय है। इसीलिए भगवान विष्णु और श्री कृष्ण की पूजा में तुलसी जी का विशेष रूप से उपयोग किया जाता है। मान्यता है कि जिस घर में तुलसी का पौधा होता है उस घर में सदैव सकारात्मक ऊर्जा और रोग कष्ट दूर रहते हैं उस घर से। इसीलिए ज्योतिष शास्त्र में भी तुलसी के कुछ उपायों के बारे में वर्णन किया गया है। उन्हीं में से कुछ सात उपाय आज मैं आपको बताता हूं जिनसे पैसों से जुड़ी परेशानी आप दूर कर सकते हैं। चलिए तो बात करते हैं सबसे पहले तुलसी के अचूक उपाय के बारे में। आपको क्या करना होगा, तुलसी के पौधे की आपको जड़ लेनी है और उसको चांदी के लॉकेट में आप बनवा लें और वो बनवाने के बाद आप उसको अपने गले में धारण करें। इससे क्या होगा कि आपके जीवन में जो नवग्रह दोष है या आपकी कुंडली में अगर कोई ग्रहण दोष है तो उन दोषों से आपको मुक्ति मिलेगी, किस्मत के दरवाजे आपके खुलेंगे और आपके धन के अवसर आपके पैदा होते रहेंगे। दूसरा जो उपाय है, आपको उसमें क्या करना है, गुरुवार को तुलसी के पौधे को पीले कपड़े में बांध दें और अपने ऑफिस में ले जाकर अपने ऑफिस की टेबल या अपने कार्य क्षेत्र के किसी स्थान पर या आसपास में उसको रख दें। इससे आपके प्रमोशन में अगर कोई समस्या है, प्रमोशन नहीं हो पा रहा है तो उससे आपको मुक्ति मिलेगी और प्रमोशन में आ रही समस्याओं भी आपकी समाप्त हो जाएंगी। तीसरा जो उपाय रहेगा वो है गुरुवार या एकादशी के दिन आप या किसी भी शुभ दिन आप कर सकते हैं, पूजा करें तुलसी जी की और तुलसी का एक पत्ता ले लें और उस पत्ते को अपने पर्स में या तिजोरी पर जाकर उसको रख दें, उस स्थान पर रख दें, या आप जहां पर अपना पैसा रखते हैं या धन रखते हैं उसे वहां पर जाकर आप रख दें। और आप देखेंगे कुछ ही समय में आप देखेंगे आपके धन के आपको लाभ बनने लगेंगे, आपकी धन संबंधित समस्या आपकी दूर होने लगेंगी। ये भी बड़ा सरल उपाय है जो आप कर सकते हैं। चौथा जो उपाय रहेगा, आपको व्यापार में अगर नहीं चल पा रहा आपका व्यापार या लगातार व्यापार में कोई ना कोई हानि आपको बनती रही है या आपको व्यापार में उन्नति नहीं मिल पा रही है, तो आपको क्या करना होगा, आपको तुलसी के पत्ते को तीन दिन तक पानी में डुबोकर रखना है। इसके बाद पानी को दुकान के दरवाजे या उस स्थान पर छिड़कना है जहां पर आप धन रखते हैं।
विषय विशेष रूप से वास्तु दोष को भी ये उपाय खत्म करता है। साथ ही आपके बिजनेस में आपको उन्नति दिलाएगा, बिजनेस में आपको प्रॉफिट दिलाएगा और बिजनेस आपका वृद्धि प्राप्त करेगा। पांचवा जो उपाय है जो आपको करना है, प्रतिदिन तुलसी को जल चढ़ाएं और शाम के समय उसके नीचे एक दीपक जलाएं। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के नाम का ये आपको दीपक जलाना है। इससे माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु आपसे प्रसन्न होंगे और आपका दुर्भाग्य आपसे दूर होगा, तमाम संकट आपके कट जाएंगे और आपके भाग्य में आपको वृद्धि दिखेगी। छठा जो उपाय है वो आपको क्या करना है, तुलसी की जड़ की मिट्टी लेकर रोजाना अपने माथे पर आपको तिलक कर कर ही घर से बाहर निकलना है। इससे आपका एक तो मन शांत रहेगा, आप, आपका आकर्षण शक्ति बढ़ती हुई नजर आएगी, जिससे लोग आपसे आकर्षित होंगे और आपको मानसिक रूप से चल रही परेशानियों से भी छुटकारा मिलेगा। सातवां और अंतिम उपाय, उसमें आपको क्या करना है, अगर आपके ऊपर कोई ऊपरी बाधा है या कोई नज़र दोष आपके ऊपर है या बार-बार किसी की नज़र लग जाती है तो यह उपाय आप कर सकते हैं। आपके घर में किसी सदस्य को या कोई परेशानी है तो आपको क्या करना है, तुलसी के सात पत्ते लें और सात काली मिर्च लें और उसके ऊपर तुलसी के पत्ते के ऊपर और नीचे की तरफ आप तुलसी के पत्ते के ऊपर उस काली मिर्च को रखें और उसको अपने सर के ऊपर से नीचे की तरफ आपको इक्कीस बार उसको उतारना है। जब आप ऐसा कर रहे हो तो मन में आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय का मंत्र का जाप करना है और उसके बाद तुलसी के पत्ते और काली मिर्च को नदी या कहीं बहते हुए पानी में आपको जल प्रवाह या प्रवाहित कर देना है। इस उपाय से आपके ऊपर जो ऊपरी बाधा है या नज़र दोष है या बार-बार किसी की नज़र लग रही है तो उससे आपको मुक्ति मिलती है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय माता दी मित्रों।